So hello everyone, this is Atul from Ak the sailor. तो आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप जो अपना passport है वो अपने इंडोस में कैसे ऐड कर सकते हैं। इस टॉपिक पे मेरा ऑलरेडी एक वीडियो था, लेकिन वो वीडियो बहुत पुराना था। मेथड अब बहुत सारे चेंजेस आ गए हैं प्रोसीजर में कि कैसे क्या फॉलो करना है प्रोसीजर। तो इस वीडियो में मैं पूरा वही बताऊंगा कि अब आप कैसे अपना जो passport है वो इंडोस में ऐड कर सकते हैं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ subscribe कीजिए। सबसे पहला काम जो आपको करना है वो आपको Dg shipping की साइट पर लॉगिन करना है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। आप उधर से डायरेक्ट लॉगिन पेज पर जा सकते हैं। और याद रखना, आपको ये काम सिर्फ मोजिला फायरफॉक्स में ही करना है, उसके अलावा दूसरे ब्राउज़र में आप करते हैं तो आपका ये नहीं चलेगा। तो एक बार आप Dg shipping साइट पे लॉगिन करने कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद आपको जो ऑप्शन दिखेगा वो है अपडेट Seafarers Profile, आपको उस पर क्लिक कर देना है। एक बार आप क्लिक कर देते हैं, उसके बाद आपको ऊपर साइड ऊपर की साइड एक डॉक्यूमेंट करके ऑप्शन दिखेगा। तो जब आप डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं तो आपके पास उधर तीन ऑप्शन आते हैं, ऑथराइज डॉक्यूमेंट्स या फिर रिक्वेस्ट Add Passport Details, वो और लास्ट वाला। तो मेनली आपको क्या करना है, आपको जो सेकंड नंबर का ऑप्शन है जो रिक्वेस्ट करके passport ऐड details करनी है, आपको उस पर क्लिक कर देना है। एक बार आप क्लिक कर देते हैं तो आपको सिलेक्ट करने का ऑप्शन आता है कि आप अपनी जो डिटेल्स है वो न्यू Passport Details ऐड करना चाहते हैं आपके पास क्या, या फिर आपने ऑलरेडी passport अपलोड किया आप उसकी डिटेल्स चेंज करना चाहते हैं। तो अगर आपके पास ऑलरेडी passport था, आपने ऑलरेडी डिटेल्स अपलोड कर रखी हैं इसमें, तो आप जो सेकंड वाला ऑप्शन है उसमें आप करके वो यूज़ करके तो आप अपना जो passport details है वो अपडेट कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक अपने passport अपलोड नहीं किया इंडोस में, तो आपको फर्स्ट ऑप्शन है जो कि ऐड न्यू passport, वो आपको सिलेक्ट करना है। एक बार आप ये ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं तो आपके पास एक फॉर्म आ जाएगा, एक पेज आएगा जिसमें कि आपको बहुत सारी डिटेल्स passport से रिलेटेड भरनी है, जो कि मेनली passport पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। इसमें आता है आपका passport नंबर आता है, आपका इशू कब हुआ है, कब तक एक्सपायरी है, और आपको जो passport की स्कैन कॉपी है वो भी इसमें अपलोड करनी है। तो जो भी passport से आप डिटेल्स है वो सब इसमें फिल कर देते हैं और आपकी जो कॉपी passport की वो आप इसमें अटैच कर देते हैं। उसके बाद आपको सीधा सबमिट रिक्वेस्ट का जो ऑप्शन दिख रहा है, आपको सीधा सबमिट बटन में क्लिक कर देना है। जो Dg shipping है वो आपकी डिटेल्स कंफर्म करेगी। एक बार अगर सारी डिटेल्स जो भी आपने फिल किया वो अगर जो passport है उससे मैच करती है तो आपकी सारी डिटेल्स इंडोस पे अपडेट हो जाएगी, आपका passport है वो ऐड हो जाएगा। और नीचे आपको स्टेटस भी देख सकते हैं आप नीचे। तो मेनली आप स्टेटस में देख पाएंगे कि आपने passport ऐड करने की रिक्वेस्ट कब रेज़ किया है, या फिर आपका जो एप्लीकेशन है वो अभी पेंडिंग में है, या फिर रिजेक्ट हो गया है, या फिर अप्रूव हो गया है। तो साथ में आपको रिमार्क्स का एक ऑप्शन भी देगा जिसमें अगर आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट भी होता है तो रिमार्क्स में आपका रीज़न बता देगा कि आप क्यों आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हुआ। जैसे कि मेरे में आप देख पाएंगे देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे कि मेरा जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो गया था, क्योंकि मैंने जो passport details है मेरी ऑलरेडी इंडोस में अपडेटेड थी, तो मैंने सब जस्ट वीडियो बनाने के लिए दोबारा से सबमिट किया था।
तो मेरा रिक्वेस्ट रिजेक्ट हो गया था। तो ये वीडियो देख के आप अपना जो passport है वो आसानी से आप इंडोस में ऐड कर पाएंगे। और मैं सोच रहा हूँ कि जो नेक्स्ट Video हो वो मेरा टार बुक के ऊपर हो। जिन्होंने भी बीटेक मरीन इंजीनियरिंग किया या फिर जिन्होंने जीएमई किया है वो ऑनलाइन टार बुक कैसे अप्लाई करते हैं, कैसे कर सकते हैं, मेरे लिए मैं पूरा प्रोसेस बताऊँगा, स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताऊँगा, आपको क्या क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं, कैसे आपको टार बुक मिलेगी, अगर आप घर मंगाना चाहते हो तो कैसे घर मंगा पाएंगे, अगर आप खुद जाके कलेक्ट करना चाहेंगे तो खुद कलेक्ट कैसे कर सकते हो, मैं पूरा प्रोसेस बताऊंगा। तो प्लीज़ आप नेक्स्ट Video ज़रूर देखना। So thanks for watching this video.
To change your.